Hey guys, welcome to my YouTube channel Raghav classes. दोस्तों, आज मैं फिर से आप सभी के लिए लाया हूँ Word power का प्रैक्टिस सेट। तो आइए शुरू करते हैं। हमारा जो पहला वर्ड है वो है वी ई टी वेट। हमें वेट की मीनिंग पता होनी चाहिए, तभी हम इसका सिनोनिम यानी पर्यायवाची बता पाएंगे। तो वेट का मीनिंग होता है प्यारे बच्चों जांच करना, ठीक है, परीक्षण करना या जांच करना। तो चार ऑप्शंस अगर देखा जाए तो ऑप्शंस के हिसाब से हमारा आंसर होगा सी, एग्जामिन, क्योंकि एग्जामिन का भी मीनिंग होता है जांच करना या परीक्षण करना। वैसे राउट की मैं मीनिंग बता दूं, राउट का मतलब होता है हरा देना यानी डिफीट, किसी को बहुत ही बुरे तरीके से हरा देना राउट कहलाता है। अपीयर का हिंदी आप जानते ही होंगे, प्रकट होना। और निगलेक्ट, निगलेक्ट का मतलब होता है लापरवाही, ठीक है, या लापरवाही करना या उपेक्षा करना, ठीक है। तो आंसर होगा हमारा सी। दूसरे प्रश्न पे चलते हैं। दूसरा हमारा जो वर्ड है वो है ओवरलुक। ओवरलुक की मीनिंग पता होनी चाहिए। तो प्यारे बच्चों चार ऑप्शंस दिए गए हैं। ओवरलुक का मतलब होता है इग्नोर करना, अनदेखा करना, ठीक है। तो इसके ऑप्शंस के हिसाब से अगर देखा जाए तो चार ऑप्शन है हमारे पास, इग्नोर है, विस्कर्स है, फुलिश है और इनसेन है। तो क्या आंसर हो सकता है? तो ओवरलुक का मतलब होता है अनदेखा कर देना, ध्यान ना देना। इसके हिसाब से अगर देखा जाए तो आंसर होगा हमारा ए, इग्नोर, ठीक है, क्योंकि इग्नोर का मतलब होता है ध्यान ना देना, तो आंसर होगा ए। वैसे विस्कर्स का मीनिंग होता है गलमुच्छे, यानी जिसके बड़े बड़े मूछ होते हैं ना उसे विस्कर्स कहते हैं। और फुलिश का मतलब मूर्ख और इनसेन का मतलब होता है पागल या बेवकूफ़, ठीक है। अगर यही सेन रहता है तो सेन का मतलब समझदार और सेन का उल्टा हो गया इनसेन, मूर्ख। इसका आंसर होगा ए, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा रीवैम्प। रीवैम्प की मीनिंग हमें पता होनी चाहिए, बहुत ही शानदार वर्ड है। तो रीवैम्प का मीनिंग क्या होता है प्यारे बच्चों? तो मैं आपको बता दूं, रीवैम्प का मतलब होता है किसी चीज़ को सुधार देना। रीवैम्प का मीनिंग होता है मरम्मत करके किसी चीज़ को सुधार देना। तो चार ऑप्शंस हैं और हमें बताना है इसका पर्यायवाची। तो ऑप्शंस अगर देखा जाए तो इसका सही आंसर होना चाहिए डी, इम्प्रूव, क्योंकि इम्प्रूव का भी मतलब होता है किसी चीज़ को सुधार देना, उसको बढ़िया बना देना, ठीक है। वैसे प्रोवाइजो का भी मैं मीनिंग आपको बता दूं, प्रोवाइजो का मीनिंग होता है शर्त। क्या होता है? शर्त, ठीक है। और कैविएट, कैविएट का मीनिंग क्या होता है? तो कैविएट का मीनिंग होता है चेतावनी, ठीक है, चेतावनी। और इंड्योर का बहुत अच्छा वर्ड है जिसका हिंदी होता है सहना, सहना बोले तो टॉलरेट करना, ठीक है। तो आंसर इसका होगा डी, क्योंकि रिवैम्प का मतलब क्या होता है? रिवैम्प का मतलब होता है मरम्मत करना या मरम्मत करके किसी चीज़ को सुधार देना। तो आंसर होगा इम्प्रूव। अभी आते हैं विलोम में, यानी आपको उल्टा बताना है, अब विलोम बताना है। हमारे पास प्रश्न है फियास्को, बहुत ही सामान्य वर्ड है एग्जाम के लिए, अक्सर एग्जाम में आता भी है। फियास्को का मीनिंग क्या होता है? फियास्को का मीनिंग होता है असफलता। क्या होता है? असफलता, ठीक है। अब हमें बताना है इसका उल्टा पर विलोम। तो असफलता का उल्टा होगा सफलता। तो ऑप्शंस अगर देखे जाए तो इसका सही ऑप्शन होगा बी। अगर पर्यायवाची पूछा रहता तो आप सी लगाते, लेकिन इसने विलोम पूछा है इसलिए आपने आंसर लगाया बी। वैसे कोलिशन का मीनिंग आप जान लो। कोलिशन का मीनिंग होता है एक छोटा सा अस्थायी संगठन, या कोई भी संगठन अगर कोई बनाता है लेकिन वो स्थायी संगठन नहीं है बल्कि अस्थायी है, कुछ दिनों बाद वो ख़त्म हो जाता है, तो ऐसी संगठन को कहते हैं कोलिशन। और सक्सेस जानते ही हो, सफलता। और टैरो, टैरो का मीनिंग होता है नौसिखिया, यानी अगर कोई व्यक्ति कोई काम को नया नया अभी सीख रहा हो तो उसे हम टैरो कह सकते हैं। चलो अभी आते हैं अगला जो प्रश्न है हमारा पैरामाउंट। तो पैरामाउंट की जो पूछ रहा है ये कि पैरामाउंट का आ, इसका विलोम पूछ रहा है ये, ठीक है, यानी अपोजिट, एंटोनिम। तो पैरामाउंट का मीनिंग हमें पता होना चाहिए। प्यारे बच्चों पैरामाउंट के लिए चार ऑप्शंस भी दिए गए हैं, independence, relevant, trivial and bough. चार ऑप्शंस हैं, बड़े अच्छे अच्छे वर्ड्स हैं यहाँ पे। पैरामाउंट का मतलब क्या होता है? सर्वश्रेष्ठ। पैरामाउंट का हिंदी होता है सर्वश्रेष्ठ। तो सर्वश्रेष्ठ बोले तो एकदम सर्वोच्च या सबसे अच्छा। तो इसका उल्टा पूछ रहा है तो ट्रिवियल। प्यारे बच्चों ट्रिवियल का मतलब होता है एकदम तुच्छ, घटिया, एकदम साधारण, ठीक है। तो आंसर होगा हमारा सी। पैरामाउंट का मतलब सर्वश्रेष्ठ, इसका उल्टा होगा घटिया, तुच्छ या साधारण एकदम। वैसे ए का हिंदी क्या होता है? इंडिपेंडेंस का मतलब आज़ादी, रेलेवेंट का मतलब होता है सुसंगत या उचित, समझ लो उचित, ठीक है ना, रेलेवेंट का मतलब उचित। और बाऊ का मतलब क्या होता है? देखो कितना बढ़िया शानदार वर्ड है। तो बाऊ का मतलब होता है किसी भी पेड़ की मोटी शाखा को कहते हैं। कोई पेड़ है और उसकी मोटी शाखा अगर है तो उसे कहते हैं bough, B O U G H. अब आते हैं अगला प्रश्न हमारा है और ये पूछ रहा है, इसमें भी इसका विलोम ही बताना है, यानी एंटोनिम। तो इमेंस का मतलब क्या होता है प्यारे बच्चों? इमेंस का मतलब होता है बहुत ही बड़ा। इमेंस का हिंदी होता है बहुत ही बड़ा या बड़ा। चार ऑप्शंस हैं तो इसका विलोम बताना है ध्यान से। तो बड़ा का विलोम होगा छोटा, तो आंसर होगा स्मॉल डी, ठीक है। वैसे पयोला का मीनिंग जान लो आप। पयोला का मतलब होता है घूस, जो होता है ना घूस दिया जाता है किसी काम को कराने के लिए, उसे ही कहते हैं पयोला। और बिग का मतलब होता है बड़ा और रिवार्ड का मतलब इनाम, तो आंसर होगा डी। अभी हमारा जो अगला प्रश्न है, लिखा है कि find out the rightly spelled word, यानी आपको बताना कि कौन सी स्पेलिंग सही है। तो प्यारे बच्चों नेसेसरी की आपको सही स्पेलिंग बतानी है, बहुत ही अच्छा वर्ड है यहाँ पे। तो नेसेसरी की जो सही स्पेलिंग है वो है प्यारे बच्चों बी, ठीक है। इसका जो सही आंसर है वो हमारा बी है। नेसेसरी बिल्कुल सही स्पेलिंग है, जिसका हिंदी होता है अनिवार्य या ज़रूरी। अगला प्रश्न है प्यारे बच्चों हमारा कि इसमें आपको बताना है कि रिक्रूटमेंट की स्पेलिंग कौन सी है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो बहुत ही शानदार वर्ड है। इसका जो सही आंसर है वो है हमारा, वो है हमारा ए। रिक्रूटमेंट का मतलब होता है भर्ती, जैसे आपने देखा ना कि सरकारी कोई भर्ती आई हुई है, उसी को कहते हैं रिक्रूटमेंट। तो स्पेलिंग जरूर याद रखिएगा, बहुत ही अच्छा वर्ड एग्जाम के लिए। और प्यारे बच्चों अब आपको बताना है, मैं आपके लिए एक वर्ड पूछ रहा हूँ जो आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। आपको बताना है प्यारे बच्चों कि Revamp, re R E V A M P, revamp की मीनिंग मैंने ऊपर क्या बताई है, आपने अभी सुना भी होगा ऊपर, तो आपको रीवैम्प की मीनिंग बतानी है कमेंट बॉक्स में। कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर दीजिएगा और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक भी करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। Thank you very much.